हेलो दोस्तों, मैं हूँ शिवानी और स्वागत है आपका Shivani Ki Rasoi में। तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ कच्चे आलू से बने बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी नाश्ते की रेसिपी। ये नाश्ता कितना ज़्यादा क्रिस्पी है वो तो आप सुन ही सकते हैं, लेकिन जितना ज़्यादा क्रिस्पी है उससे कई ज़्यादा खाने में टेस्टी लगेगा। और ये जो नाश्ता है सिर्फ और सिर्फ पाँच चीज़ों से बन जाता है, जो कि आपके किचन में आसानी से उपलब्ध होगा और ये खाने में तो टेस्टी लगेगा ही। तो आप लोग भी इस कच्चे आलू से बने बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी नाश्ते की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe करके Bell icon को ज़रूर दबा दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें चाहिए कच्चा आलू। तो यहाँ पे हम तीन कच्चा आलू ले लिए हैं, जिसका कि छिलका हटा दिए थे और अच्छे से इसको हम पानी से धो भी लिए हैं, साफ़ कर लिए हैं। अब हम इसका लच्छा तैयार करेंगे। तो उसके लिए एक बाउल में पानी ले लिए हैं और इसी में हम लच्छा तैयार करके डालेंगे ताकि आलू जो है वो काला ना पड़े। और इस मोटे वाले ग्रेटर से इसको अच्छे से ग्रेट कर देंगे, कद्दूकस करेंगे इसको। तो ये देखिए किस तरीके से करना है वो हम आपको बताते हैं। आलू लेना और ऊपर से नीचे तक जाना अच्छे से, तभी एकदम लंबा लंबा लच्छा रेडी होगा। ये देखिए एकदम अच्छे से इसको, इसका लंबा लंबा एकदम लच्छा तैयार करना है। ये देखिए ऊपर से नीचे तक जाएंगे ना तो अच्छे से लच्छा रेडी होगा और बहुत ही टेस्टी बनेगा ये नाश्ता। तो इस तरीके से हम सभी आलू का एक एक करके लच्छा रेडी कर लेते हैं और उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, आलू का जो लच्छा है वो रेडी है, आप देख सकते हैं। और एकदम लंबा लंबा ये लच्छा बना है। और अब हम इसको क्या करेंगे, चार से पाँच बार पानी से अच्छे से साफ़ करेंगे, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा स्टार्च है और स्टार्च रहेगा तो ये क्रिस्पी नहीं बन पाएगा। ये देखिए पानी अभी कितना ज़्यादा स्टार्च की वजह से गंदा लग रहा है। तो इसको चार पाँच बार अच्छे से धो देंगे तो अच्छे से स्टार्च भी निकल जाएगा और ये जो नाश्ता है वो क्रिस्पी भी बनेगा। तो चलिए इसको हम साफ़ कर लेते हैं। तो आलू के लच्छे को चार पाँच बार पानी से अच्छे से साफ़ कर लिए हैं और इसमें थोड़ा सा भी अब स्टार्च नहीं है। तो चलिए अब हम इसको पानी में से निकाल के दूसरे बाउल में डालेंगे। तो उसके लिए दूसरा बाउल ले लिए हैं और इसमें से आलू के लच्छे को इस तरीके से निकाल के अच्छे से निचोड़ के और दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसमें थोड़ा सा भी पानी नहीं रहना चाहिए। तो ये देखिए पानी को इस तरीके से अच्छे से हाथों से निचोड़ के और उसके बाद हम आलू के लच्छे को दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो सभी आलू के लच्छे को हम पानी में से अच्छे से निचोड़ के निकाल के और दूसरे बाउल में डाल दिए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे Maida. तो Maida का इस्तेमाल ज़्यादा नहीं करना है, जितना आलू लेना है उतना ही चम्मच Maida लेंगे। तो यहाँ पे हम तीन आलू लिए हैं तो सिर्फ और सिर्फ तीन चम्मच ही इसमें Maida डालेंगे, उससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं डालना है, नहीं तो इसमें आलू का टेस्ट कम और Maida का टेस्ट ज़्यादा आने लगेगा। तो तीन चम्मच इसमें हम Maida डाल दिए हैं। अब हम इसमें डालेंगे कूटी हुई लाल मिर्च यानी कि Chilli flakes. तो आधा चम्मच हम यहाँ पे Chilli flakes का इस्तेमाल कर रहे हैं। और उसके बाद इसमें हम डालेंगे एक तिहाई चम्मच कूटी हुई काली मिर्च और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देना है। तो एक चम्मच से थोड़ा सा कम हम इसमें नमक डाल रहे हैं, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो नमक डालने के बाद इसमें अब कुछ भी नहीं डालना है। आपने देखा सिर्फ और सिर्फ पांच चीज़ों का हम इसमें इस्तेमाल किए हैं। अब सभी चीज़ों को डाल के एकदम हल्के हाथों से इसको मिक्स करना है। इसको एकदम प्रेस डाल के मिक्स नहीं करना है, एकदम हल्के हाथों से इसको मिक्स करना है। ये देखिए बिल्कुल इसी तरीके से मिक्स करें तभी जो है ये नाश्ता जो वो अच्छा बनता है। तो इस तरीके से अच्छे से हल्के हाथों से हम सभी चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। ये देखिए इस तरीके से।
बिल्कुल फैलाते हुए इसको मिक्स करना है। तो ये देखिए दोस्तों, सभी चीज़ों को एकदम हल्के हाथों से हम मिक्स कर दी हैं। आप देख सकते हैं ज़्यादा ये चिपचिपा नहीं बना है। तो चलिए अब हम इसको फ्राई करेंगे, इसका नाश्ता बना के इसको हम फ्राई करेंगे। नाश्ते को फ्राई करने के लिए तेल को हम पहले ही से गर्म होने के लिए डाल दिए थे। तेल जो है काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम गैस के फ्लेम को लो टू मीडियम फ्लेम पे कर देंगे और उसके बाद इसमें हम इस आलू के लच्छे को डालेंगे। तो इस तरीके से हाथों पे लेना है थोड़ा सा और इसको थोड़ा सा शेप में, गोल गोल शेप में ले आना है, ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, बस थोड़ा सा इसको हाथों से शेप में ले आएंगे और उसके बाद इस तेल में डाल देंगे। तेल को अच्छे से गर्म करेंगे तभी ये अच्छा बन पाएगा। पहले अच्छे से तेल को गर्म कर ले, उसके बाद गैस के फ्लेम को लो टू मीडियम कर देना है, तब हम इसमें इस आलू के लच्छे को डालेंगे। तो इस तरीके से हाथों में थोड़ा सा लेके गोल गोल करके इसमें डाल देना है। ये देखिए जितना पैन में अटेगा उतना नाश्ते को हम इस पैन में डाल देते हैं तेल में और उसके बाद इसको हम अलटते पलटते हुए अच्छे से फ्राई करेंगे। तो एक तरफ से हम इस नाश्ते को फ्राई होने देते हैं, उसके बाद हम इसको पलटेंगे। तो इस नाश्ते को हम एक मिनट के लिए एक तरफ से फ्राई कर लिए हैं, एक तरफ से थोड़ा सा ये फ्राई हो चुका है। तो अब हम एक एक करके सभी नाश्ते को पलट देंगे। एक मिनट बाद ही इसको टच करना है, उससे पहले इसको नहीं पलटना है, नहीं तो ये बिखर जाएगा और अच्छा नहीं बन पाएगा। तो एक मिनट के लिए इसको तेल में पहले अच्छे से एक मिनट के लिए फ्राई कर ले, तब इसको अच्छे से पलटे। तो ये देखिए एक एक करके सभी नाश्ते को हम पलट देते हैं और दूसरे तरफ से भी हम इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। तो दोनों तरफ से इसको हम अलटते पलटते हुए गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेते हैं। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, सभी नाश्ते को अलटते पलटते हुए दोनों तरफ से अच्छे से हम गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लिए हैं। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा कलर भी आ चुका है। तो चलिए अब इन सभी नाश्ते को एक एक करके एक प्लेट में निकाल लेते हैं और बाकी बचे हुए नाश्ते को भी हम इसी तरीके से फ्राई करेंगे। तो सभी नाश्ते को हम तेल में से एक प्लेट में निकाल लिए हैं और बचे हुए लच्छे से भी हम इसी तरीके से नाश्ता बना बना के और तेल में डालते हुए सभी नाश्ते को हम इसी तरीके से फ्राई कर लेते हैं। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, एकदम क्रिस्पी और क्रंची कच्चे आलू का बहुत ही टेस्टी नाश्ता बन के है तैयार। तो आपने देखा सिर्फ और सिर्फ पांच चीज़ों से ये बन जाता है और आप सुन सकते हैं इसके बाद ये नाश्ता जो कितना ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची बना है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो अगर आपके घर में कोई अचानक मेहमान आ जाए और आपको समझ में ना आए कि क्या नाश्ता बनाए तो आप इस नाश्ते को ट्राई कर सकते हैं। टाइम भी कम लगता है और सामान भी कम लगता है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगेगा। तो आप लोग भी इस आलू के लच्छे वाले नाश्ते को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी, Share कीजिएगा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। तो मैं नेक्स्ट वीडियो फिर से लाऊंगी, तब तक के लिए बाय।